हे गाइस आज हम बनाने वाले हैं ये बहुत ही ज़्यादा कलरफुल और फ्लेवरफुल Idli, जो कि दिखने में तो है ही सुंदर और खाने में तो वाह वाह, बहुत ही लाजवाब। तो इसको हम फटाफट बनाएँगे, बिल्कुल ही नेचुरल कलर से, इसमें कोई भी बाहर का कलर हम नहीं ऐड करेंगे, सब कुछ घर के सामान से बनाएँगे फटाफट। उसके पहले आप ये कर लो।
कृपया आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएँ ताकि हमारे खाने की खुशबू आप तक पहुँचती रहे।
तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है palak. तो palak ऐसी चीज़ है ना जो कि बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, बट ना तो इसको ज़्यादा बच्चे खाना पसंद करते हैं और ना ही बड़े। तो इसलिए हम इसको ऐसी डिश में डालेंगे कि किसी को पता ही ना चले कि उसमें palak है। Palak आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, लाइक आपके ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करता है और आपके वेट लॉस में भी हेल्प करता है और आपकी बॉडी को भी रिलैक्स रखता है। तो इस तरीके से palak को चॉप करके हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। पहले इसका बना लेंगे एक पेस्ट, जैसे कि हम बॉईल करके palak पनीर के लिए बनाते हैं। तो ये पेस्ट रेडी है। और जो दूसरा ingredient है हमारा वो है beetroot. तो beetroot के फ़ायदे तो आप पूछो ही मत कितने हैं, बट beetroot खाने वालों की संख्या तो उतनी नहीं है। सबके घर में सारे लोग ऑलमोस्ट किसी को beetroot पसंद नहीं आता, बट beetroot जो है वो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो इसको भी ऐसे बनाएँगे कि किसी को पता ही नहीं चलेगा कि इस डिश में beetroot भी है। तो क्या करेंगे, इसको पहले छिलका निकाल देंगे और बारीक से चॉप करके इसको भी पानी डाल के कर लेंगे ग्राइंड। इसमें थोड़ा पानी डाल ज़्यादा डालना पड़ेगा पेस्ट बनाने के लिए। तो अब यहाँ पर हमारे पास दो पेस्ट रेडी हैं, एक palak के और एक beetroot के। तो यहाँ पे मैंने दो जगह लिया है idli का बैटर, ये मैंने घर पे बनाया है, इसकी link मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। और अब इस दोनों बैटर में हम ऐड करेंगे ये पेस्ट। तो पहले थोड़ा-थोड़ा ऐड करना है, जिस जैसे कि आपको मतलब ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो idli जो है ना वो फ्लफ़ी नहीं होगी। और इसमें नमक जो है मैंने पहले से ही ऐड कर दिया था बैटर में, तो सिर्फ ये मैं beetroot और palak ऐड करूँगी। तो थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करेंगे और उसके बाद इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो यहाँ पे मैंने ये करीब <clears throat> पाँच चम्मच बैटर में दो-दो चम्मच मैंने palak और beetroot डाला है और उसको मिलाने के बाद कुछ ऐसा कलर आया, दिख रहा है ना एकदम बहुत ही प्यारा कलर, बहुत ही सुंदर, खाने में भी बिल्कुल टेस्ट ही नहीं लगता कि beetroot पड़ा है इसमें। तो मैंने पानी गर्म करने के लिए रख दिया था, आपके पास स्टैंड हो तो उसमें सीधा चढ़ा दो, मेरे पास एक कुकर वाला स्टैंड है। मैंने प्लेट्स को पहले से ही थोड़ा सा ऑयल कर लगा लिया था और उसमें मैंने ये डाल दिया अपना palak और beetroot का idli. नीचे मैंने सफ़ेद idli भी डाले हैं। और इसको हम क्या करेंगे, दस मिनट तक स्टीम कर लेंगे। जनरली एग्जैक्ट दस मिनट में आपका प्रॉपर idli स्टीम हो जाता है, अगर आपका बैटर ज़्यादा लिक्विड नहीं है तो। तो मैं तो बिल्कुल दस मिनट ही करती हूँ और दस मिनट में आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ये अच्छे से फ्लफ़ी और स्टीम होके रेडी हो गया है। यहाँ पे मैंने कर ली इसकी प्लेटिंग, आप देख सकते हो कितनी सुंदर दिख रही है ये idli, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। बिल्कुल palak और beetroot का टेस्ट ही नहीं आएगा, बट उसके सारे बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। हमने स्टीम किया है तो इसको ज़रूर ट्राई करें।
आपको ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching and happy cooking.